आइए दोस्तों, मेरा नाम है पप्पू और आपका हमारे इस चैनल पर स्वागत है। मेरे प्यारे कुछ साथी हैं जिनका नाम है रंजन, चंदन, प्रेमचंद और साथ ही कह सकते हैं दीपक। ये सब मेरे प्यारे कुछ साथी हैं। इन्होंने कहा है कि भैया मुझे ना यौगिक समझा दो। तो घबराओ मत यार, आज के इस लेक्चर में हम जो समझेंगे वो यौगिक ही है। तो भाइयों याद रखना, आपसे ये चीज़ें पूछी जा सकती है क्या, तो यौगिक क्या है, यौगिक हम किसे कहते हैं, यौगिक से आप क्या समझते हैं या यौगिक की परिभाषा क्या होती है, ये चीज़ें आपसे सर पूछ सकते हैं या आपको किताबों में लिखा हुआ होगा। तो आप यहाँ पर घबराइएगा मत। वो सब चीज़ें में से अगर कोई भी चीज़ आपको लिखा हुआ रहेगा ना, तो बस आपको यहाँ पर जो मैं बताऊँगा वही आपको लिख देना है। ओके, तो आइए अब, अब हम समझते हैं यौगिक को बहुत ही आसानी से और कम शब्दों में। यहाँ पर आप यौगिक की अगर हम इंग्लिश देखते हैं तो हमारा क्या हो जाता है, कंपाउंड यहाँ पर आ जाता है। ओके, तो यौगिक का इंग्लिश क्या हो जाता है, कंपाउंड यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, अब इसको समझना कैसे है, तो यौगिक को समझने से पहले हमको कुछ चीज़ें की जानकारियाँ होनी चाहिए। आपको यहाँ पर बहुत ही आसानी से दिख रहा है, जी हाँ आपको दिख रहा होगा तत्व। तो यहाँ पर लिखा हुआ है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जिसे हम H से दर्शाते हैं। कहने का मतलब ये है कि हाइड्रोजन न लिख करके अगर आपको H भी लिखा रहेगा तो आपको क्या समझना है कि वो हाइड्रोजन ही है। हाइड्रोजन, हीलियम, हीलियम जिसे हम He से दर्शाते हैं, इसका प्रतीक क्या है, H E. H E रहेगा तो आपको समझना है कि वो क्या है, हीलियम। यहाँ पर जितने भी चीज़ दिख रहे हैं वो हमारे क्या है, तत्व है। देख, जैसे आप देख सकते हैं लिथियम, लिथियम को एल आई से दर्शाते हैं, बेरिलियम जिसे हम बी ई से दर्शाते हैं, ये सब हमारे तत्व हैं और तत्व ही मिलकर हमारे यौगिक बनाते हैं। तो ये सब का नाम आपने सुना ही होगा। अब हम चलते हैं यौगिक को समझते हैं। तो आइए यहाँ पर देखिए, आपको दिख क्या रहा है, बहुत ही आसानी से आपको दिख भी रहा होगा कि जब दो या दो से अधिक, जब दो या दो या दो से अधिक, कहने का मतलब ये है कि दो ना होकर के तीन हो सकते हैं, तीन ना होकर के चार हो सकते हैं, यानी दो या दो से ज़्यादा हो सकते हैं, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस इतना हो सकते हैं, लेकिन दो से कम नहीं हो सकते हैं। तो यहाँ पर यही है कि जब दो या दो से अधिक तत्व, अभी भी आपने देखा तत्व, तो दो या दो से अधिक तत्व जब आपस में मिलते हैं तो हमारा बन क्या जाता है, यौगिक बन जाता है। ठीक है, तो यौगिक की परिभाषा हो गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लेकिन में लिखा क्या हुआ है कि जब दो या दो से अधिक तत्व मिलते हैं तो यौगिक कहलाता है, लेकिन एक निश्चित अनुपात में होना चाहिए। जी हाँ, लेकिन एक निश्चित अनुपात में होना चाहिए। तो आइए निश्चित अनुपात कहने का मतलब ये यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आसानी से देखिए यहाँ पर आपको बहुत ही आसानी से दिख रहा होगा एन ए एन ए हमारा क्या है, एक तत्व है। एन ए का जितना भार होगा ना उतना ही हमारा सी एल का भार होगा। तो एक निश्चित अनुपात हुआ कि नहीं हुआ? एन ए हमारा जितना होगा, मानते हैं ये पाँच किलो है तो सी एल भी हमारा कितना होगा, पाँच किलो ही होगा। यानी इन दोनों का जो मात्रा है ना कितना है, निश्चित है। तो ये दोनों का निश्चित मात्रा है, तो इन दोनों जब आपस में मिले तो वही हमारा क्या हो गया, यौगिक हो गया। तो एन ए का मतलब सोडियम हो गया और सी एल का मतलब क्या हो गया, क्लोराइड हो गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिख क्या रखा है, N A C L. N A C L जिसका नाम हमारा आ जाता है नमक। एन ए सी एल हमारा क्या जाता है, इसका नमक आ जाता है। और यहाँ पर देख सकते हैं मैंने लिख रखा है एन ए का मतलब सोडियम और सी एल का मतलब क्लोराइड। ओके, तो यहाँ पर इजीली देख सकते हैं। और सी एल का मतलब हम क्लोरीन भी बोल सकते हैं। और जब जैसे ही मिलता है तो क्लोराइड यहाँ पर बन जाता है। तो यहाँ पर घबरानी आपको बिल्कुल नहीं है। ओके, तो दूसरा एग्जाम्पल जो हमारा है वो क्या है, सी ओ टू। तो यहाँ पर सी हमारा क्या है, एक तत्व है यानी कार्बन, और ओ हमारा क्या है, दूसरा तत्व है। ये दोनों आपस में जैसे ही मिले हमारा क्या बन गया, यौगिक बन गया। क्योंकि आपको भी पता है दो या दो से अधिक तत्व जब मिलेंगे तो हमारा यौगिक बन जाएगा। तो यहाँ पर आपने देखा अभी अभी नमक, शुष्क गैस यानी गर्म गैस जिसे हम कार्बन डाइऑक्साइड भी कह सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, सी का मतलब कार्बन और ओ का मतलब ऑक्सीजन, और जैसे ही ये दोनों आपस में मिलते हैं तो हमारा बन क्या जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारा आता है वो गर्म गैस के रूप में माना जाता है, देख सकते हैं यहाँ पर। ओके, तो यहाँ पर आपने अभी भी देखा क्या, क्या देखा, सी एक है और ओ हमारा एक है, ये दोनों आपस में मिले तो एक यहाँ हो गया, एक यहाँ हो गया, यानी दो हुआ। तो दो आपस में तत्व मिले तो हमारा क्या बन गया, यौगिक बन गया। तो यहाँ पर परिभाषा में वही कह रहा है कि जब यहाँ पर थोड़ा सा इसको क्लियर करते हैं ना, हाँ, तो यहाँ पर परिभाषा में भी कह रहा है कि जब दो या दो से अधिक, यानी दो या दो से अधिक चलेगा, यहाँ पर दो नहीं भी है तो चलेगा, दो नहीं भी है तो नहीं चलेगा, ध्यान दीजिए यहाँ पर दो है, ठीक है, और ये दो नहीं है तो चलेगा, यानी दो है तो चलेगा और दो से अधिक भी है तो चलेगा, लेकिन दो से कम नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर यही है कि जब दो या दो से अधिक तत्व मिलते हैं तो हमारा यौगिक बन जाता है, लेकिन क्या होनी चाहिए, एक निश्चित अनुपात होनी चाहिए। तो आपको यहाँ तक की बातें समझ आई कि नहीं आई? जी हाँ प्रेमचंद जी, आपको आई कि नहीं आई? बिल्कुल सही आपको आ गया होगा। ओके, तो यहाँ पर इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से इसे लिखिए। और यौगिक का उदाहरण और यहाँ पर देखिए, नीचे मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसे मैं यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर यौगिक का अब अगला हम देखते हैं उदाहरण। जरा सा इसको साइड साइज साइड नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एन ए, सॉरी एन है ना, और यहाँ पर एन टू ओ है, यानी एन ऐसे होगा और टू ऐसे होगा और ओ ऐसे होगा। तो यहाँ पर मैंने टाइपिंग में सीधा सीधा लिख दिया है, बेसिकली लिखा नहीं रहा था, तो ऐसे यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एन, एन हमारा क्या है, एक तत्व है, और ओ, ओ हमारा क्या है, एक दूसरा तत्व है। तो ये दोनों जैसे ही आपस में मिले तो हमारा अगला बना क्या, लॉफिंग गैस, यानी हंसने वाली गैस बन गया। तो यहाँ पर आपने देखा ये दोनों जैसे ही आपस में मिले तो क्या बन गया आपको, नाइट्रस ऑक्साइड। यानी यहाँ पर ये चीज़ें आपको समझना है कि एन टू, एन टू का जितना मात्रा होगा उतना ऑक्सीजन की ऑक्सीजन का मात्रा होगा। तो ये दोनों का क्या है, एक निश्चित अनुपात है। तो एक निश्चित अनुपात है और एक निश्चित अनुपात में मिले हुए हैं, तो यही आपका क्या है, यौगिक है। तो उदाहरण से आप बहुत ही आसानी से समझ गए होंगे। और यहाँ पर एक और उदाहरण देख सकते हैं, एच सी एल। एच का मतलब आपको बताया था मैंने अभी भी हाइड्रोजन, और सी एल का मतलब क्या, क्लोरीन। लेकिन यहाँ पर जैसे ही आपस में एच क्या है, एक तत्व, और सी एल एक तत्व है, तो एच और सी एल यानी हाइड्रोजन और क्लोरीन जैसे ही मिलेंगे तो आपको क्या बन जाएंगे, हाइड्रोक्लोरिक। ओके, तो यहाँ पर हाइड्रोक्लोरिक बन गया, तो हमारा जो इस बना क्या, तो हमारा नमक का अम्ल बन जाता है। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पर ख्याल रखनी है। और हमारा जो आ जाता है यौगिक में बहुत ही आसानी, जो आप सबको पता ही होगा क्या, वो हमारा जल। तो जल में हमारा क्या आ जाता है, हाइड्रोजन, और यहाँ पर देख सकते हैं ऑक्सीजन। तो एच टू ओ ये हमारा क्या है, जल का सूत्र है। ओके, तो यहाँ पर देख सकते हैं हाइड्रोजन हो गया और यहाँ पर ऑक्सीजन हो गया। तो हाइड्रोजन एक है और ऑक्सीजन भी एक तत्व है और हाइड्रोजन भी एक तत्व है। ये दोनों जैसे ही आपस में मिलते हैं तो हमारा यौगिक बन जाता है, और यौगिक का नाम क्या है, हमारा जल। यहाँ पर क्या है, जल है। तो जल हमारा क्या है, यौगिक है, ये आप देख सकते हैं। और हाइड्रोजन के साथ जैसे ही ऑक्सीजन मिला तो हमारा बन क्या गया, हाइड्रोजन ऑक्साइड। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जितने भी हैं वे आपको यौगिक हैं। तो यौगिक का उदाहरण आप समझे कि नहीं समझे, अगर आपको नहीं समझ आया हो तो नीचे ज़रूर लिखिएगा, मैं आपको दोबारा समझाने का प्रयास करूंगा, ठीक है। और मेरी दी हुई जानकारी से अगर आपको थोड़ा सा भी कुछ सीख मिल गया हो तो यार बस आपको वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन लिखा हुआ होगा, वहाँ पर एक कमेंट कर देना, ठीक है यार। तो यहाँ पर अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो आप इजी वे में इसे लिख लीजिए और मैं इसको क्लियर कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर इसको आसानी से लिख लीजिए और उदाहरण में भी इसे आप लिख लीजिए। तो चलिए मिलता है आपका भाई एक और नए दिन और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बने रहिए और जुड़े रहिए, और कोई दिक्कत हो तो नीचे ज़रूर लिखिएगा। ओके।